तो दोस्तों अगर आप भी UP board से हो, चाहे आप 10th में हो चाहे आप 12th में हो, तो ये वीडियो आपके लिए है। तो आज जानने वाले हैं, जैसा कि आप थंबनेल पर देखे होंगे class 10th और 12th passing marks UP board के लिए, तो वही वीडियो है, ठीक है। आप लोग ध्यान से देखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। class 10th में पास होने के लिए Kitna marks chahie, class 12th में पास होने के लिए Kitna marks chahie, थ्योरी में कितना, प्रैक्टिकल में कितना। तो आज यही सब जानने वाले पूरे फुल डिटेल्स में देखिएगा। वीडियो को बिल्कुल स्किप नहीं कीजिएगा, ठीक है, वरना आपको समझ में बिल्कुल नहीं आएगा, ठीक है। तो इसको बताने से पहले आप चैनल पे पहली बार है तो भाई चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही बेल आइकन दबा लीजिए, और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजिएगा, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए इधर जो है, इधर का पार्ट 10th वालों के लिए है और इधर का पार्ट जो है 12th वालों के लिए, ठीक है। यहाँ हम पहले 10th वालों का कवर करेंगे, उसके बाद 12th वालों को कवर करेंगे। देखिएगा बहुत ही मज़ा आएगा, हम पूरे आसान से शब्दों में आपको एकदम समझाने का पूरी कोशिश करेंगे, ठीक है। देखिए सब्जेक्ट जो है इसमें Hindi, English, science, social science और मैथ और आर्ट या संस्कृत, ये टोटल 6 सब्जेक्ट हो गए। ये 10th वालों के लिए है दोस्त, ठीक है ना। देखेंगे ये सब जितने भी सब्जेक्ट होते हैं सब ये 100 मार्क्स के होते हैं। कितने? 100 मार्क्स, ये भी 100। अभी देखिएगा पूरे समझिएगा एकदम फुल डिटेल्स में। 100 मार्क्स है हिंदी, 100 हो गया इंग्लिश, 100 हो गया साइंस, 100 हो गया सोशल साइंस, 100 हो गया मैथ और 100 हो गया आर्ट या संस्कृत। इसमें से जो एक सब्जेक्ट आप ले सकते हैं। देखिएगा ये 100 मार्क्स का तो हो गया, लेकिन ये पूरा फुल्ली 100 मार्क्स का एग्जाम नहीं होता है। आपको होता है कितना है रिटर्न 70 मार्क्स का, सब में 70 70 70, सब में 70, इस तरह से जितने भी 6 सब्जेक्ट है उस सब में 70 मार्क्स का एग्जाम होता है थ्योरी। और प्रैक्टिकल बच गया 30, तो यानी कि प्रैक्टिकल इसमें 30, इसमें भी 30, इसमें भी 30, सब में इस तरह से 30 मार्क्स होता है प्रैक्टिकल। जी हाँ दोस्तों, ये प्रैक्टिकल क्या होता है, स्कूल के तरफ से जो एक्स्ट्रा एक्सटर्नल मार्क्स जो होता है, इंटरनल मार्क्स वो देता है, ठीक है ना, वो स्कूल दे देता है, प्रोवाइड करा देता है, हाईएस्ट मार्क्स दे दे, दे देता है। देखिएगा अब यहाँ पे जो आपको पास होने के लिए 70 में दोस्त, 70 में 70 में आपको 23 मार्क्स लाना होगा। Kitna marks? 23 मार्क्स लाना होगा। और प्रैक्टिकल 30 मार्क्स का होता है, तो इसमें ना कम से कम मिनिमम 10 मार्क्स आपको मिल ही जाता है, यानी कि 10 से ऊपर ही जाइए, कम नहीं, ठीक है। ये बहुत ही लो क्वालिटी में 10 मार्क्स, लेकिन आपको 10 और 23 मिल गया, मिला करके कितना हुआ, 33 मार्क्स हुआ। तो आपको 33 मार्क्स चाहिए पास होने के लिए पूरे ऑल टू ऑल सब्जेक्ट में, जितने भी 6 सब्जेक्ट है उसमें। देखिएगा यहाँ पे कैलकुलेट करके लिखेंगे, देखिएगा 23 और प्लस 10 इक्वल टू कितना हो गया, 33 हो गया। इसमें भी देखिए, इसमें भी 23 मार्क्स चाहिए 70 में, 70 में, यानी कि 23 और प्लस 10 कितना हुआ, 33 हुआ। इसमें भी देखिए सेवेंटी है तो तेईस और प्लस दस इक्वल टू तेईस हो, तैंतीस हो गया, ठीक है। इसमें भी देखिए तेईस, इस तरह से सब में जो है आपको लिख लेना है, ठीक है। इस तरह से आपको सब में जो है तैंतीस मार्क्स, ठीक है, सब में आपको तैंतीस मार्क्स, छः सब्जेक्ट गिनिए, एक दो तीन चार पाँच छः, छः सब्जेक्ट हो गए। तो पास होने के लिए मेरे प्यारे दोस्त आपको तैंतीस मार्क्स लाना पड़ेगा। देखिएगा कैसे, और वो भी देखिएगा थ्योरी में अगर आपको तैंतीस मार्क्स नहीं आया, जैसे कि मान लीजिए किसी को आया बीस मार्क्स, ठीक है, और ये प्रैक्टिकल में आ गया, ये फुल्ली मान लीजिए पच्चीस मार्क्स, तो आप तो कहेंगे देखिए ये पाँच जोड़ेंगे, पाँच जीरो पाँच और दो दो चार, ये पैंतालीस मार्क्स है, पैंतालीस आ गया क्योंकि तैंतीस से ज़्यादा हो गया तो हम तो पास हो गए। लेकिन नहीं मेरे दोस्त, ये आप फेल हो जाएंगे। क्यों? क्योंकि आपको बीस मार्क्स है, प्रैक्टिकल में पूरा भर भर के ले आओ, पूरा भर के, लेकिन अगर थ्योरी में कम है, देखिए तेईस से कम है, तेईस से कम है, नीचे है, डाउन है, तो फिर आप कुछ नहीं हो सकता आपको, ठीक है, आप फिर फेल हो जाएंगे, ठीक है, ये होता है। अब बोर्ड के ऊपर निर्भर करता है ग्रेस मार्क्स देने का, है ना, दो चार पाँच मार्क्स, ये तो उसका नियम है, ठीक है। तो जो रूल्स है वो हम रूल्स को बता रहे हैं आपको। देखिए इसी तरह से मान लीजिए अगर तेईस मार्क्स नहीं आया, अगर हमको आ गया किसी को चौबीस मार्क्स, ठीक है, उससे ऊपर आ गया, तो भाई चौबीस तेईस से ऊपर है ना, तो भाई तो ये तो ऑलरेडी पास है क्योंकि चौबीस से पास हो गया, ठीक है। लेकिन वही देखिएगा दोस्त अठारह है, अठारह है और प्रैक्टिकल में कोई ले आया, थ्योरी में अठारह लाया और प्रैक्टिकल में लाया कितना, ये छब्बीस मार्क्स लाया, एकदम भर के लाया। तो देखिएगा छः और आठ छः चौदह और ये दो तीन एक चार, चौवालीस मार्क्स है। देखिए अब कहेंगे कि चौवालीस आया पास, क्योंकि तैंतीस से ज़्यादा आया पास, नहीं मेरे दोस्त आप फेल हो जाएंगे क्योंकि अठारह आया। आपको पास होने के लिए कितना चाहिए, तैंतीस, तेईस चाहिए, कितना चाहिए, तेईस, ये दो पर तीन तेईस चाहिए, ठीक है। आपको तेईस से ऊपर अगर आएगा तो फिर आप पास हो जाएंगे, वरना आप फेल हो जाएंगे। तो यही टेंथ वालों के लिए जो है पासिंग रूल्स है, ठीक है। तो हम, हमें लगता है कि आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है। अब चलिए नेक्स्ट बढ़ते हैं ट्वेल्थ वालों के लिए, ठीक है। अगर कोई अगर डाउट होगा तो कमेंट करके हमें ज़रूर बताइएगा, ठीक है। अब ऐसा ना बता दिए है कि इसमें कोई डाउट होने का नाम ही नहीं होगा, ठीक है ना। फिजिक्स में देखिए, केमिस्ट्री, ये साइंस वालों के लिए बता रहे हैं, देखिएगा ट्वेल्थ में जो भी सब्जेक्ट आप अंदाज़ा लगा लीजिएगा आप, ठीक है। चलिए सबका वही फंडा है। साइंस, साइंस में देखिए फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी हो या मैथ हो, बायोलॉजी हो या मैथ, कोई मैथ से लेता है या बायोलॉजी से, ठीक है। इसका मैथ किसी किसी का मैथ बायोलॉजी, मैथ मेन होता है मैथ, और किसी का बायोलॉजी मेन होता है, तो इसके लिए कोई दिक्कत नहीं है। देखिएगा यहाँ पूरे फुल डिटेल्स में समझाएंगे। हिंदी हो गया और ये इंग्लिश हो गया, ये तो लैंग्वेज है सभी को होता है, ठीक है। तो फिजिक्स में, में भी जो होता है सौ मार्क्स का होता है, ठीक है। केमिस्ट्री भी 100 मार्क्स का, बायो भी या मैथ भी 100 मार्क्स का, हिंदी भी पूरा फुल्ली 100 मार्क्स का और ये इंग्लिश में भी 100 मार्क्स। देखिए मेरे दोस्त, लेकिन ये 100 मार्क्स का जो हो गया तो ये फिजिक्स में पूरा फुल्ली 100 मार्क्स का रिटर्न नहीं होता है, आपको 70 मार्क्स ही होता है। कितना होता है? 70, 70 मार्क्स का ही रिटर्न होता है और बाकी के बच गया प्लस जो है 30 नंबर जो है प्रैक्टिकल होता है। जी हाँ, 30 नंबर प्रैक्टिकल होता है। लेकिन 70 में आपको पास करने के लिए दोस्त आपको इसमें भी 23 मार्क्स चाहिए। कितना चाहिए? 23 मार्क्स चाहिए। और ये 30 में आपको 10 से ऊपर यानी कि 10 आ जाएगा फिर भी आप पास, क्योंकि ये दोनों जोड़ करके कितना आ गया? 33 आ गया। ये 33, ये 33 मार्क्स आ गया, आप पास। तो इस तरह से अगर आपको अगर 33 मार्क्स अगर आता है, देखिए 23 नंबर और 10 नंबर करके, तो जो 10th में जो नियम है वही ये है, ठीक है। इसमें कोई थोड़ा थोड़ा सा चेंज है और कुछ नहीं, ठीक है। इसमें पूरा में 70, पूरा में 70 70 70 70 है, ये 30 30 प्रैक्टिकल है, इसमें जो है पूरा में नहीं है, ठीक है। इसमें प्रैक्टिकल हिंदी में और इंग्लिश में और मैथ में घट जाता है, बायोलॉजी में होता है, ठीक है। तो आपको 33 मार्क्स आया दोस्त तो आप फिर पास हो जाएंगे, ठीक है। 23 और 10 मिला करके 33। इसी तरह से मान लीजिए यहाँ पे कैलकुलेट करके लिख देते हैं, देखिए 33 आ गया। इसी तरह से केमिस्ट्री में देखिएगा तैंतीस, 23 मार्क्स और प्लस 10, इस तरह से हो गया 33 हो गया, ठीक है। इसी तरह से बायोलॉजी, तो बायोलॉजी में दोस्त 70 इसमें प्रैक्टिकल होता है, तो 70 नंबर का इसमें प्लस और 30 मार्क्स का, तो यानी कितना हो जाएगा, ये 100 पुर गया। और मैथ वालों के लिए सिर्फ ओनली जो है 100, तो 100 में मैथ वालों के लिए सिर्फ ओनली, क्योंकि मैथ में प्रैक्टिकल नहीं होता है दोस्त, तो इसमें आपको सिर्फ ओनली 33 मार्क्स लाना, पूरा फुल्ली 33 मार्क्स लाना पड़ेगा मैथ में। और प्रैक्टिक ये बायोलॉजी में आपको 70 में कितना 23 मार्क्स लाना होगा और फिर 10 मार्क्स प्रैक्टिकल में, इस तरह से आपको 33 मार्क्स आ जाएगा तो फिर आप पास हो जाएंगे, ठीक है। हिंदी में देखिए, हिंदी में कोई प्रैक्टिकल नहीं होता है, तो इसमें आपको पूरा फुल्ली 100 मार्क्स का एग्जाम होगा, तो आपको जो है 33 मार्क्स लाना पड़ेगा दोस्त, 33, ठीक है। इंग्लिश में भी आपको कितना लाना होगा, 33 मार्क्स लाना पड़ेगा, तभी आप पास होंगे, वरना आप फेल हो जाएंगे, ठीक है। 23 मार्क्स नहीं, प्रैक्टिकल होगा उसमें ही 23 मार्क्स लाना, बिना प्रैक्टिकल वाले में आपको पूरा फुल्ली 33 मार्क्स लाना पड़ेगा। देखिए अगर मान लीजिए हिंदी में अगर आ गया आपको 30 मार्क्स, हिंदी में अगर आ गया, देखिएगा हिंदी, हिंदी में अगर आ गया 30 मार्क्स, ठीक है, तो आप फिर आप क्या हो जाएंगे दोस्त, फेल हो जाएंगे, ठीक है। इसी तरह से मान लीजिए अगर इंग्लिश में दोस्त अगर आया ये ट्वेंटी नाइन, उनतीस नंबर आ गया, तो फिर आप फिर फेल हो जाएंगे, ठीक है। आपको मिनिमम कम से कम आपको 33 मार्क्स लाना होगा। प्रैक्टिकल नहीं होता है उसमें, जिसमें प्रैक्टिकल होता हो दोस्त उसमें आपको 23 मार्क्स और प्लस 10 मार्क्स, ये 23 मार्क्स क्या है, थ्योरी में, थ्योरी हो गया, थ्योरी में लाना है 70 में, 70 में देखिएगा 70 है ना, 70 में 23 मार्क्स और प्लस, प्लस प्रैक्टिकल 10 मार्क्स, इस तरह से मिला के 33 मार्क्स आ गया तो फिर आप पास हो जाएंगे।
तो यही सब फंडा था class 10th वालों के लिए और class 12th वालों के लिए, ठीक है। एक बार इसको पूरा गौर से देख लीजिए। देखिए वीडियो अच्छी लगे, जानकारी अच्छी लगे तो वीडियो को भाई लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि रोज़ इसी तरह के इंपॉर्टेंट वीडियो हम लाते रहते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।